नमस्कार, साक्षी न्यूज नेटवर्क पर आप सभी का स्वागत है। देश में ऐसे कई राजनेता और संस्थाएं हैं जो लोकतंत्र और मानवाधिकारों की बात तो करते हैं, लेकिन इन मुद्दों के प्रति दोहरा रवैया रखते हैं। यह लोग मीडिया स्वतंत्रता की बात करते हैं, लेकिन मीडिया पर सर्वाधिक हमले भी यही लोग करते हैं। आज बीबीसी के कार्यालय में आयकर विभाग की टीम पहुंची तो जैसे पूरा टूलकिट गैंग ही परेशान हो गया। कांग्रेस आग बबूला हो गई। पार्टी ने कह दिया कि यह अघोषित आपातकाल है। यहाँ कांग्रेस से पूछा जाना चाहिए कि वह उस पार्टी का नाम बताए जिसने देश में घोषित आपातकाल लगाया था। देश में आपातकाल लगाकर जनता पर अत्याचार का मजा लूटने वाले भला क्या जानेंगे कि आपातकाल क्या होता है। यदि बीबीसी पर मोदी सरकार की कार्रवाई पर कांग्रेस को आपत्ति है तो वह बताए कि इंदिरा गांधी ने बीबीसी पर क्यों प्रतिबंध लगाया था। बीबीसी पर आयकर विभाग की कार्रवाई पर जो लोग सवाल उठा रहे हैं उनसे पूछा जाना चाहिए कि क्या कर चोरी का मामला अगर है तो आयकर विभाग चुपचाप बैठा देखता रहे। इसके अलावा बीबीसी के खिलाफ कार्रवाई के विरोध में जिस तरह एक साथ और एक समय पर कांग्रेस के नेताओं, वामपंथी दलों के नेताओं, आम आदमी पार्टी के नेताओं, तृणमूल कांग्रेस की सांसद महुआ मोइत्रा, पीडीपी प्रमुख महबूबा मुफ्ती और पत्रकारों के साथ होने वाले अन्याय को चुपचाप देखते रहने वाले एडिटर्स गिल्ड ने हमला बोला है, वह भी कई सवाल खड़े करता है। कमाल की बात यह है कि सबने एक लाइन पकड़ते हुए बीबीसी पर आयकर विभाग के छापों को मोदी संबंधी डॉक्यूमेंट्री से जोड़ दिया। देखा जाए तो देश में एक चलन सा बनता जा रहा है कि जांच एजेंसियों की कार्रवाई को ही संदेह के घेरे में ला दिया जाए, जिससे गुनाहगार को बचने का अवसर मिल जाए। आज जो लोग भारत की छवि खराब करने वाले बीबीसी के समर्थन में खड़े हो रहे हैं, वह यह भी दर्शा रहे हैं कि उनकी मानसिकता अब भी औपनिवेशिक काल की ही है। वह भूल गए हैं कि अब ब्रिटिश राज नहीं है और वहां के संस्थानों के साथ खड़ा होने की कोई मजबूरी भी नहीं है। लेकिन मोदी विरोध में कुछ लोग कुछ भी करने के लिए तैयार हैं। भारत का विरोध करना पड़े तो संभवतः वह भी करने को तैयार हैं। जो लोग बीबीसी पर आयकर विभाग के छापों को गलत बता रहे हैं, उन्हें पता होना चाहिए कि भारत में पहली बार किसी मीडिया संस्थान के खिलाफ आयकर विभाग की कार्रवाई नहीं हुई है। इससे पहले भी जिसने गलती की है उसके खिलाफ नियम सम्मत कार्रवाई हुई ही है। बहरहाल, जहां तक इस पूरे प्रकरण की बात है तो आपको बता दें कि Britain के सार्वजनिक प्रसारक बीबीसी ने कहा है कि भारतीय आयकर विभाग के अधिकारी New Delhi और Mumbai स्थित उसके कार्यालयों में हैं तथा वह उनके साथ पूरा सहयोग कर रहे हैं। बीबीसी ने आयकर सर्वे के संबंध में अधिक विवरण नहीं दिया। बताया जा रहा है कि इस सर्वे के दौरान स्थानीय बीबीसी कर्मचारियों को कथित तौर पर कार्यालय परिसर में प्रवेश करने से रोका गया और उनके मोबाइल फोन बंद कर दिए गए। उधर आयकर विभाग के सूत्रों का कहना है कि दिल्ली और Mumbai में बीबीसी के कार्यालयों में आयकर अधिकारियों के पहुंचने के साथ ही सुबह 11 बजे अचानक से यह कार्रवाई शुरू हुई। उन्होंने कहा कि बीबीसी के कर्मचारियों को परिसर के अंदर एक विशेष स्थान पर अपने फोन रखने के लिए कहा गया था। उन्होंने कहा कि विभाग लंदन मुख्यालय वाले सार्वजनिक प्रसारक और उसकी भारतीय शाखा के कारोबारी संचालन से जुड़े दस्तावेजों पर गौर कर रहा है। सूत्रों ने संकेत दिया कि जांच बीबीसी सहायक कंपनियों के अंतर्राष्ट्रीय कराधान के मुद्दों से जुड़ी है। यह खबर फैलते ही मध्य दिल्ली के कस्तूरबा गांधी मार्ग स्थित बीबीसी कार्यालय के बाहर भारी संख्या में राहगीरों और मीडिया कर्मियों को देखा गया। Mumbai में बीबीसी का कार्यालय सांताक्रूज में है, वहां भी भीड़ देखी गई। हम आपको बता दें कि सर्वे के तहत आयकर विभाग केवल कंपनी के व्यावसायिक परिसर की ही जांच करता है और इसके प्रवर्तकों या निदेशकों के आवासों और अन्य स्थानों पर छापा नहीं मारता है।
उधर बीबीसी पर आयकर छापों के बाद विपक्षी हमलों को गलत बताते हुए BJP ने बीबीसी को विश्व का सबसे भ्रष्ट बकवास कॉरपोरेशन करार दिया है और कहा है कि इस मीडिया समूह के खिलाफ आयकर विभाग का जारी सर्वे ऑपरेशन नियमों और संविधान के तहत है। BJP ने बीबीसी पर भारत के खिलाफ जहरीली रिपोर्टिंग करने का आरोप लगाया और कहा कि उसका दुष्प्रचार और कांग्रेस का एजेंडा साथ साथ चलता है। BJP के राष्ट्रीय प्रवक्ता गौरव भाटिया ने संवाददाता सम्मेलन को संबोधित करते हुए आयकर विभाग की कार्रवाई की कांग्रेस द्वारा की गई आलोचना की निंदा की और कहा कि सरकारी एजेंसी को अपना काम करने देना चाहिए। उन्होंने कांग्रेस सहित अन्य विपक्षी दलों को आड़े हाथ लेते हुए उन्हें याद दिलाया कि पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने भी बीबीसी पर प्रतिबंध लगाया था। गौरव भाटिया ने कहा, बीबीसी के खिलाफ आयकर विभाग की कार्रवाई नियमानुसार और संविधान के तहत हो रही है। उन्होंने कहा कि भारत संविधान और कानून के तहत चलता है और आज केंद्र में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व वाली सरकार है। उन्होंने कहा, आयकर विभाग ये पिंजरे का तोता नहीं है, वह अपना काम कर रहा है। BJP प्रवक्ता गौरव भाटिया ने कहा कि कोई भी एजेंसी हो, मीडिया समूह हो, अगर भारत में काम कर रहा है और अगर उसने कुछ गलत नहीं किया है तथा कानून का पालन किया है तो फिर डर कैसा। उन्होंने आरोप लगाया कि बीबीसी में पत्रकारिता की आड़ में एजेंडा चलाया जाता है। उधर कांग्रेस ने कटाक्ष करते हुए कहा है कि विनाशकाली विपरीत बुद्धि। पार्टी अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने यह आरोप भी लगाया कि मोदी सरकार में प्रेस की स्वतंत्रता पर हमला हो रहा है। उन्होंने ट्वीट किया, मोदी सरकार में समय समय पर प्रेस की स्वतंत्रता पर हमला होते रहा है। यह सब आलोचनात्मक आवाजों को दबाने के लिए किया गया है। यदि संस्थाओं का उपयोग विपक्ष और मीडिया को दबाने के लिए होगा तो कोई भी लोकतंत्र नहीं बच सकता। खड़गे ने कहा कि लोग सरकार के इस कदम का प्रतिरोध करेंगे। पार्टी महासचिव जयराम रमेश ने संवाददाताओं से कहा, हम अडानी मामले में संयुक्त संसदीय समिति यानी जेपीसी जांच की मांग कर रहे हैं और सरकार बीबीसी के पीछे पड़ गई है। विनाशकाली विपरीत बुद्धि। दूसरी ओर तृणमूल कांग्रेस के सांसद mahua moitra ने पूछा है कि क्या बीबीसी के कार्यालयों पर छापेमारी के बाद मिस्टर ए पर छापा मारा जाएगा। उन्होंने यह बात स्पष्ट तौर पर अडानी समूह के प्रमुख गौतम अडानी पर हमला बोलते हुए कही। टीएमसी सांसद ने सेबी और प्रवर्तन निदेशालय को टैग करते हुए एक ट्वीट में कहा, चूंकि एजेंसियां ये वैलेंटाइन डे सर्वे कर रही हैं, ऐसे में आयकर विभाग और सेबी की सरकार के सबसे चहेते व्यक्ति मिस्टर ए पर छापे के बारे में क्या कहना है। वहीं पीडीपी के अध्यक्ष महबूबा मुफ्ती ने कहा है कि Mumbai और दिल्ली में बीबीसी के कार्यालयों में आयकर विभाग का सर्वे अभियान केंद्र की BJP सरकार द्वारा आलोचकों को खुल्लम खुल्ला प्रताड़ित करना है। उन्होंने एक ट्वीट में कहा, बीबीसी कार्यालय पर छापों का कारण और प्रभाव काफी स्पष्ट है। भारत सरकार सच बोलने वालों को बेशर्मी से प्रताड़ित कर रही है, चाहे वह विपक्षी नेता हो, मीडिया हो, कार्यकर्ता हो या कोई और हो, सच्चाई के लिए लड़ने वालों को उसकी कीमत चुकानी पड़ती है। दूसरी ओर मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी ने भारत में बीबीसी के दफ्तरों पर आयकर विभाग के छापे को लेकर केंद्र सरकार पर निशाना साधा और सवाल किया कि क्या भारत अब भी लोकतंत्र की जननी है। माकपा महासचिव सीताराम येचुरी ने ट्वीट किया, पहले बीबीसी की डॉक्यूमेंट्री को प्रतिबंधित करो, अडानी के मामले में जेपीसी जांच पर कोई जांच नहीं, अब बीबीसी के कार्यालयों पर छापा, भारत लोकतंत्र की जननी। इस बीच भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी के सांसद विनय विश्वम ने कहा है कि आयकर विभाग की यह कार्रवाई सच की आवाज को दबाने का प्रयास है। उधर आम आदमी पार्टी ने भी बीबीसी के कार्यालयों में आयकर विभाग के सर्वेक्षण अभियान को लेकर केंद्र पर निशाना साधा और कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तानाशाही के चरम पर पहुंच गए हैं। आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता और राज्यसभा सदस्य संजय सिंह ने आयकर विभाग के सर्वेक्षण पर तीखी प्रतिक्रिया व्यक्त करते हुए एक ट्वीट में कहा, मोदी जी आप तानाशाही के चरम पर पहुंच गए हैं। आम आदमी पार्टी के नेता ने अपने ट्वीट में कहा, पहले बीबीसी की डॉक्यूमेंट्री पर प्रतिबंध लगाया, अब इसके दफ्तरों पर छापेमारी। मोदी जी मत भूलिए, हिटलर की तानाशाही भी खत्म हो गई, आपकी तानाशाही भी खत्म हो जाएगी। दूसरी ओर बीबीसी इंडिया के कार्यालयों में आयकर विभाग के सर्वे को लेकर गहरी चिंता जताते हुए एडिटर्स गिल्ड ऑफ इंडिया ने इसे सरकार की आलोचना करने वाले मीडिया संस्थानों को डराने और परेशान करने के लिए सरकारी एजेंसियों के उपयोग की प्रवृत्ति की निरंतरता करार दिया। एडिटर्स गिल्ड ने एक बयान जारी करके मांग की है कि ऐसी सभी जांच में काफी सावधानी और संवेदनशीलता बरती जाए, जिससे पत्रकारों और मीडिया संगठनों के अधिकार कमजोर नहीं हो। गिल्ड ने अपनी पुरानी मांग को दोहराया है कि सरकारें सुनिश्चित करें कि इस तरह की जांच निर्धारित नियमों के तहत हों और वे स्वतंत्र मीडिया को डराने के लिए या उत्पीड़न के तरीकों में नहीं बदल जाएं।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।